आज हम कोरल गंपती जी की अभिशेक और उपासना करेंगे और इन्हें स्थापित करेंगे इसके लिए हमें लगेगा एक कोरल गंपती, एक कटोरी दूद, जिससे हम अभिशेक करेंगे एक कटोरी पानी, एक माला जिससे हम 108 बार मंतर जाप करेंगे और जो चावल हैं जिसमें हम गंपती जी को स्थापित करके मंदिर में रखेंगे हमें पूरे प्रार्थना और श्रद्धा के साथ गंपती जी को प्रार्थना करके उनका अभिशेक करना है एक कॉपर के प्लेट में आपको कुरल गंपती रखना है और हम अभिशेक का स्टाट करेंगे एसे करके हम 108 बार चैंटिंग करेंगे गंपती जी के मंत्र का और फिर पानी से टोटल जब तक हम 108 बार चैंटिंग करेंगे दूद और पानी एक एक कटोरी से अभिशेक करेंगे वो साफ करेंगे और साफ करके ये जो चावल का जो कटोरी है इसमें स्थापित करेंगे और मंदर में रखने वाले हैं